जैसे कि हम आपको बीते कुछ दिनों से बताते आ रहे हैं एक एक करके कि आप लोगों का ये नवंबर का महीना कैसा गुजरने वाला है तो आज इसी क्रम में बात होगी तुलाराशी वालों की आज हम आपको बताएंगे कि तुलाराशी वालों का नवंबर का महीना किस प्रकार से व्यतीत होने वाला है बता दें आपको तुलाराशी वालों की आर्थिक स्थिती में सुधार होता हुआ दिख रहा है इस महीने में लेकिन आप लोगों को अपने वाने पर लगाम रखना ह वरना आपके कार्य रुख सकते हैं नौकरी पेशा करने वालों के लिए ये समय काफी जादा अच्छा है आप लोगों की प्रशंसा की जाएगी जिसे आप सदियों से सुनना चाहते थे पिछले कई समय से आप बेचयान है ना खुश है तो आपको बता दें आप आने वाला समय आपका काफी जादा शांदार रहने वाला है आपकी सभी समस्याओं का अंत हो रहा है और आपको आपके ग्यान का विस्तार करने की ज़रत है इसी के साथ ये महीना काफी जादा फायदे मंद है आप इस महीने में अपने कई पुराने दोस्तों से भी मिल सकते हैं इसी के साथ लोगों के साथ अपनी बाते जरूर शेयर करें ताकि सामने वाले लोग आपको समझ सके और आपकी फिलिंग्स को समझ सके अगर कोई बात आप अपने अंदर दबा कर रखते हैं तो उसका खामियाजा भी आपको ही बुगतना पड़ सकता है इसलिए जितने जादा फ्रेंट्स आप बनाएंगे उतना ही जादा आपके लिए अच्छा रहने वाला है व्यापारिक रूप से आप लोगों को काफी जादा लाब मिल रहा है कई बिजनस डील इस महीने में पूरी हो सकती है जो कि आपके लिए फायदे मंद रहने वाला है महीने के बीच में काफी सामानने दिनों का सामना करना पड़ेगा लेकिन महीने का अंत आप लोगों के लिए काफी जादा शानदा रहने वाला है तो ऐसा कुछ तुला राशी वाला का मही नवंबर का महीना उनके साथ बीतने वाला है इसी तरह रोजान अपनी राशीयों के बारे में जानने के लिए देखते रहे हमारा चैनल और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले